हेलो गाइस, हमें थोड़ा सा छुपके छुपके जाना पड़ रहा है। आप देखेंगे कि मतलब थोड़ा सा जूम करता हूँ, आप देखेंगे कि दो दो मोर यहाँ पे मतलब अपने पंख फैला के और नाच रहे हैं। देखिए देखिए कैसे ये मोर मतलब नाच रहा है। और अभी तो इसने शायद हमें देखकर पंख भी बंद कर लिया है, लेकिन दूसरे के पंख अभी भी खुले हुए हैं। आप देख सकते हैं ट्यूबवेल के पास में खुला हुआ है। थोड़ा सा करीब, मैं एक्चुअली काफ़ी दूर हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि कैमरा देख के वो भी शायद भग ना जाए। थोड़ा सा काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है आपको दिखाने में हर चीज़ें, क्योंकि थोड़ा सा दूर भी दूरी भी बनाए रखनी पड़ती है जो एनिमल्स वगैरह से। आप देख सकते हैं मतलब कितना पूरा पंख वो फैला हुआ है। आ, मैं करीब जाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ डर वाली तो कोई बात नहीं है, लेकिन करीब जाने की कोशिश कर रहा हूँ। डर इस बात का है कि वो कहीं हमें देखकर मतलब हम धीरे धीरे करीब आ रहे हैं और देखते हैं क्या होता है। पंख वंख अगर ना बंद करेगा तो आपको और ज़्यादा मतलब कंप्लीट तरीके से दिखेगा। आप देख सकते हैं कि हम धीरे धीरे पंख तो बंद कर लिया है, पंख तो बंद कर लिया है दोस्तों। आ, मोर ने पंख तो बंद कर लिया है, दूसरा वाला मोर भी वहाँ पे खड़ा हुआ है, उसने भी पंख तो पहले ही बंद कर लिया था और इस ये भी मतलब इसने भी बंद कर लिया है। और ये भी थोड़ा सा आगे बढ़ रहा है। वही बात है कि कैमरा वगैरह देख के काफ़ी सारे एनिमल्स डरने लगते हैं। अच्छा, इस बात का मैं पता करूंगा कि ऐसा क्या होता है जो एनिमल्स वगैरह भगने लगते हैं कैमरे वगैरह को देखकर। ओके दोस्तों, इतना ही दिखा पाऊंगा आपको। माफ़ी चाहता हूँ कि जैसे जैसे उसमें करीब आगे बढ़ा और उसने अपने पंख भी बंद कर लिए और मोर चला भी गया दोस्तों। तो इतना ही दिखा पाऊंगा। और अभी का हलचल भी होने लगी है, काफ़ी सारे जानवर वगैरह, काफ़ी सारे किसान लोग अपने जानवरों को लेकर बाहर निकल चुके हैं चराने वगैरह को लेकर। और जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा थोड़े और जानवर आपको दिखेंगे, करीब चार पांच जानवर हैं। नहीं नहीं दोस्तों, और ज़्यादा हैं, मतलब ट्यूबवेल के पीछे तो और भी ज़्यादा हैं। आप देख सकते हैं कि मतलब करीब काफ़ी ज़्यादा हैं। लेकिन दोस्तों मैं मोर ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ कि मोर कहीं पीछे मिल जाए, लेकिन मोर दिख नहीं रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी आ, यही सारे जानवर ही हैं। तो दोस्तों बस इतना ही दिखा पाऊंगा। Okay bye, thank you.